हेई गाइज माई नेम जंद राधा वेलकम टू आर चैनल जी की गाइड़न से नौरिज अपर मौनिंग टॉल आफ यह कैसी अमिर जी के फैमिली आई होप सभी अच्छे होंगे पनी सियत फैमिली पड़ाई का तयान काफी अची से रखी जली शुरात करते हैं अज स्पेशल किया जाता है और 2021 की थीम रखी गई है है इसकी हैपटाइटिस फ्री फ्यूचर जिसके अंदर में ली फोकस किया रहा है कि जो नूबॉंड बेबी जैंडे हैं उनके अंदर हैपटाइटिस B को प्रिवेंट किया जा सके उनके अंदर वो ना होने पाए इसके उपर फोकस होने से उसके लिए इसके अंदर एफ़र्ट लगाए गई है तो शुरात करते हैं कल के कोशन के साथ में मैंने आप से पूझाता है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है वो करेक्ट है किसके रिगार्डिंग परधानमंत्री केर्स फोर चिल्रन यह स्कीम है इस स्कीम का एम है क इंशोर किया जासके comprehensive care and protection जो चाइल्ड जो ने अपने माता-पिता को खो दिया है पेरेंट्स को हो दिया है COVID-19 पैंडमिक क्यों जैसे इसको इंप्लिमेंट करने वाली मिनिस्ट्री है देखे लेते इसके बारे में प्राइम केर्स फोर चिल्रन यह स्कीम है अलाउंस की गई है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी की द्वारा ताकि अपने दोनों माता-पिता को यह फिर सर्वाइविंग पेरेंट को यह फिर लीगल गार्डिन को यह फिर अडॉप्टिव होगा कि कौन सा करेक्ट है आगे देख लेते हैं यह स्कीम है इसका एम है ताकि इंजोर किया जा सके और प्रोटेक्शन किया जा सके चिल्रन का जोनों है अपने पेरेंट्स को खो दिया है एक स्टेंड मेंड के अंदर इनेबल करवाई जा सके उसकी वैल्बिंग और सफिशन्ट हेल्प भी दी जाएगी ताकि फैनेशल सपोर्ट मिल सके उसे 10 लाग रुपे का जब वो बचा 23 साल का हो जाए इसके अंदर इलिजिबिलिटी क्या होगी सभी चिल्डन जिन्होंने अपने दोनों मादा पिताया और सर्वाइविंग पेरेंट्स को खो दिया है इसमें लीगल गार्टन अडप्टि पेरेंट्स भी जामिल है COVID-19 के वुज़ेसे 11 मार्च 2020 से लेकर अब तक पेंडमी की वज़ेसे कोई भी बच्चा है जिसने अपने दोनों पेरेंट्स सर्वाइविंग पेरेंट्स लीगल गार्डन अडप्टि पेरेंट्स को खो दिया से या फिर एनिमल फैट से और इस को यह कैमिकल प्रोसस को क्या बूलाय जाता है ट्रांस जर्टिफिकेशन इस प्रोसस के अंदर बहुत ही कम या फिर ना कि बराबर हाम फुल गैसे वह प्रोडूस होती है अगर कंपर करेंगे हम डीजल सी तो इनिसे कौन सी स्टेटमेंट कर जो टर ढव daher इन्मेंट के बन गए है इन्होंने रिसीब किया है पीट इन्हें इन्होंने क्या है म्सेट पैतंत ने बजएक हम करते हैं तो यूजrid के वावा ओन कि जासकि स्की जा सकतिए है कि कोता पूसर पैर जो को सब्सक्रेट करते हैं पिग्स और बड्स जिनके अंदर सिंगल स्टॉमिच होता है उसके अंदर हाइयर फैट देखने को मिलता है तो उसके फैट सचुरेशन की दुआरा ये रूम टेंपरिचर होता है उसके अंदर कर रहे हैं और वन लीटर बाइडीजल हो प्रोडूस कर सकते हैं 100 किलो ग्राम से जिसके अंदर 62 परसंट देखने को मिलता है और इसके अंदर जो की एनर्जी के कंटेंट है हमारे लिए और इसके अंदर जो स्मोक लेवल है वो रिड्यूस हो जाता है 47 परसंट फिर सेकंड कोशन क्या है माइगोव मेरी सरकार ये पोटल किसके दुआरा रिसंटली चीफ मिनस्टर उत्रप्रदेश के उन्हें ने लॉंच किया इस पोटल को और यह पोटल है किस तरह हैल्फुल होगा क्योंकि जैसे कि हम कोई भी स्कीम लॉंच करती है सरकार तो उसके उपर वह अपने व्यूजिशन और स्पीडबेक हैं वो दे पाएंगी किसी भी सिस्ट से रिलेटर जो सरकार को देना चाहते हैं इसके दुआरा जो पब्लिक पाटिसिपेशन है वो इंप्रूफ होगा आप यहां पर देख लगते हैं इसको कौन-कौन सी स्टेट होकर टच करती है उत्राखंड हिमाचर पर्देश हर्याना डेली राजिस्तान मद्यपर्देश चतिसगर जारखंड बिहार और इसको इंटरनेशनल बाउंडरी नेपाल की भी टच करती है अगला कोशन है हमें बताना है कटलस एक्षरस 2021 इसके बारे में यह स्टेटमट दीए इनमें से कौन सी स्टेटमट करेक्ट हमें बताना है यह एक मेरे टाइम एकसरसाइज है जो सब्सक्राइब की जाती है और यह प्रोमॉट करती है रिजनल और नेशनल लेवल पे जो मेरे टाइम एक सिक्यूर्टी है उसको वेस्टन इंडियन ओशन के अंदर और इस्ट एफ्रिका ऑशन के इंदर पिर इसके अंदर कौन कौन सी ऑग्जनाजेशन सामिल होती है युन 2021 यह नाम दिया गया है इसके अंदर इंडिया से आई इनस तलबार सामिल होने जा रहा है और यह नेवल एक्ससाइज है जो कंड़क्ट की जाएगी 26 जुलाइ से लेकर 6 अगस तक 2021 के अंदर यह वह सज़ा सकता है कि कहां पर होगी है तो यह इस्टन कोस्ट ओफ एफ्रिका के अंदर होगी 2021 Summaye के इसके इंदर 12 इस्ट अफ्रिकन कंट्री सामिल होंगी इंडिया भी सामिल सामेल होगी फिर है critical maritime roots Indian Ocean यह भी सामेल होगे और इंडियन नेवी तो पार्टिसिपेट करी इसके अंदर इंडियन नेवी का रोल है वो ट्रेनर का रोल है विजिट है जो आइनेस तलवार की वह इंडिया की policy है जो साथ विजन सागर है उसकी तुरूप है विजन सागर की इसको पैसियो डेल पराड़ो बुलवेर्डो और रेटरो पार्क इने पहां पर लोकेटेट है इने बताना में Spain France जिपैन नुर्वेग मारा अंसर क्या होगा मारा अंसर होगा इस पेंडर लोकेशन देख सकते हैं यहां पर इसको फ्रेंस और पोर्चुगल दोनों इसको ए इसको बहुत है इंपोर्टन्ट साइट क्योंकि यहां पर 125 हेक्टर ग्रीन स्पेस देखने को मिलता है मतलब कि यहां पर गरीन जहां जो जो चैपिटल के बीचों बीच ऑग कंटर के बीचों बीच है यह और यह आप यह सबसे ज़ादा यह सबसे ज़ादा विजिटेड से इसके बारे में बताना है इसका नाम दिया गया है इसके ब्रैट यलो कलर की वज़े से और यह पहली जनेटिकली मोडिफाइड क्रॉप है जिससे अप्रूफ किया गया है कोमर्शिल प्रोपोगेशन के लिए साउथ और साउथ इस्टेशिया के इंदर इनने से कौन सी तो वह है फिल्पिन्स यहाँ पर इसका कॉमर्शिल प्रोड़क्शन किया जाएगा यह जन्रीकली मोडिफाइड गॉल्डन राइस इंडरिच है नूट्रेंट्स के इंदर जो की हैल्प करेंगे हमें चाइल्ड के इंदर जो मैलनूट्रिशन देखने को मिलता है उसको कम क दब करने के लिए गोलोड डलोप के गई डिपार्टमेंट ऑफ अई एको एक प्रोड्यक पॉसंट जो विटमन एबोट करवाता है जो कि बहुत जरूरी होता है चो महिने बच्चे से लेकर पांच साल के बच्चे के लिए और यह कॉमबैट करता है चाइल्लूड ब्लाइंटने से और सेव करता है लाइफ डेवलोपिंग बॉल्ट के अंदर पर अगला कोशन है गरीब नवाज के दवारा लॉंच की गई है कि नुज में रिसेंटल यूनियूनियूनिस्ट्र जो मैनियूर्टी अफेर्स के हैं वो कौन आपको यह कमेंट सेक्चिन के अंदर बताना है इन्होंने रिप्लाइ किया है पार्लिमेंट के अंदर बताया गया है कि टोटल 371 ट्रेनिंग सेंटर सेंगरी किसके अंदर ग्रीब नवाज इंप्लोइमेंट स्कीम के अंदर पूरी कंट्री के अंदर यह लॉंच की थी मैनियूर्टी अफेर्स मिनिस्ट्री के दुवारा 2017 के अंदर मुलाना आजात एजुकेशनल फाउंडेशन यह इसकी ऑट्रनॉमस बोडी है किसके अंद में यूरोपा क्लीपर मिशन के बारे में बताने यह अर्थ का पहला मिशन ने जो कंड़क्ट करता है डिटेल इंवस्टिगेशन वीनस के जो मून है यूरोपा उसके बारे में यह फर्स्ट जोएंट इनिशेटिव है नासा और यूरोपीन और यूनिन एजिंसी का यूरोपीन नहीं है यह पर एक प्राइविट एंटिटी है जिसे स्पेस एक्स बुलाया जाता है इसके बारे में आप मेरे साब से जानते ही होंगे यह इलोन मस्की कंपनी है यूस की जो एजन्सी नासा उसने सेलेक्ट किया है कैलिफॉर्णिया बेस स्पेस एक्स को ताकि ब्रवाइड किया जास कि लॉण सर्विश को अर्थ मिशन के इन्दर आर्थ के पहले मिशन के इन्दर जो कंड़क्ट का जा रहा है डिटेल इन्वस्टिकेशन की जाए हिसके अन्र जूपिटिर के मून यूरोपा के बारे में यूरोपा क्लिपर मिशन है यह स्ट्यूल कि पहले से तियार हो रहे हैं फॉलकन है विर्ट के इंदर यूज के जाएगा लॉंच करने के लिए कंप्लेक्स 39A जो नार्सा का है यह कहां से लॉंच किया जाएगा कैनेडी स्पेस स्केंटर से फ्लोरेडा में यह कंड़क्ट करेगा डीटेल सर्वे यूरोपा के बारे में इसके इंदर इंवेस्टिकेट किया जाएगा जो आइसी मून है उसके बारे में उसकी कंडिशन के बारे में कि वह शूटेबल है या नहीं लाइफ के लिए प्रोडूस करेगा उसकी हाई रजलेशन इमेंजें वह भी यूरोपा की पहुचाई जाए और डिटर्माइन किया जाएगा उसकी कंपोजिशन कैसी है और यह भी देखा जाएगा कि उसके अंदर रीसेंट या फि पिरला को सुर्강 कंसिडर करना ह्यें इस भी स्टेटमेंट को किसके रिस्पेक्ट में जो मंगीं बणें बताना है यह वाइरिल जौनौ suf होति है इसे पडिया है फिर कोई भी स्पेसिफिक तीडमेंट या फिर वंट में ब्रिऊ के लिए लेकिन पास्ट में जब और इसके इंदर 85% efficient मानेगी ताकि prevent कर सेके वह monkey pucks को उनमें से कौन से स्टेट्मेंट करेट हैं में बताना है फिर्स्ट और इसे कोई नहीं नहीं तो हमारा अंसर क्या होगा हमारा अंसर होगा उनके इंदर कोई भी infection नहीं होना चाहिए monkey pox का क्योंकि नाइजीरिया के इंदर monkey pox एक endemic है कौन-कौन से एनिमल्स हैं जो monkey pox virus के shores हैं जैसे कि monkeys हैं एपीज हैं और इसके साथ-साथ काफी सारे rodents हैं जैसे कि rat है, mice है, squirrel है, pretty dogs हैं और rabbits हैं इसका outbreak फिर्स पहले बार देखने complete होने के बाद में, जब 40 साल तक कोई भी confirm case नहीं निकल कर रहा है, उसके बाद में 2017 के इंदर नाइजीरिया के इंदर इसका largest outbreak देखने को मिला था, subsequently यह disease है, वो report किया गया है, many western और many western Central African countries के इंदर, अगला question है, इनमें से कौन सी city है, जो कि पहली green specific economy zone बन गई कंट्री के इसके options है, कोची, कंडला, चैने, या फिर मुंबई, तो मारा answer क्या होगा, मारा answer होगा, बी, इसके बारे में देख लेते हैं, कंडला है, यह country का पहला green specific economic zone बन गया है, यह oldest export zone है country के इंदर, जो कि पहली green industrial city बनी है, इंडिया के इंदर रिश्टीव किया है, इसके इसे platinum rating दी गई है, IGBC green cities rating के अंदर, जो existing cities को दी जाती है, industrial cities category के अंदर, अगर हम comparison चैक करें, तो 2019 के अंदर 25,000 trees देखे गए थे, और 1000 acre के अंदर, odd acre, जो even or odd का formula होता है, उसके अंदर, odd acre के अंदर, 3.5 lakh trees देखने को मिले हैं, और इसके अंदर, जो most leave है, वो 2019 के बाद में लगा जाते हैं, कि सबसे पहले तो, सरब लेयर को लगाया जाता है, उसके बाद में, सब ट्री लेयर को लगाया जाता है, फिर ट्री लेयर को फिर, कैनोपय लेयर को, आप समझ सकते हैं, सबसे पहले सबसे चोटे पोदे लगाया जाते है, उसके थोड़े बड़े, फिर सबसे ब किया जा सके water की सीपेज को और ताकि रोका जा सके ताकि इसके अंदर सलाइन water mix ना हो फिर अगला कोशन है इन में से कौन सी statement correct है इसके बारे में जो टाइफून इंफा है यह बताना हमें यह एक एक्टिव और बहुत ही बड़ा ट्रोपिकल साइक्लोन है इन लेंड ओवर चाइना के अंदर और यह स्टॉम है इसके वजह से 2021 के अंदर हैनान फ्लड भी देखने को मिली हैं इन में से कौन से स्टेट्मेंट करेक्टर में दाना है फॉस्ट ऑनली दोन है फिर दोनों स्टेट्मेंट हो करेक्ट है आप यहां पर देख सकते हैं यह चाहिना यह ताइवान है यह यह टाइफून बन रहा है कि टाइफून इंफाइस को फिलिपिन के अंदर टाइफून फैबियन के नाम से भी जाना जाता है यह एक्टिव और बहुत ही लाज ट्रोपिकल साइक सब्सक्राइब बन गया है इस ट्रोपिकल स्टॉम ने बहुत ही इंपोर्टन पार्ट अपले किया है ताकि जो हैनान के अंदर जो 2021 के अंदर फ्लॉड निकल कराई है वो इसके वज़से ही क्रेट हुए है 17 जुलाइ 2021 से लेकर जाइना के हैना प्रोविंस के अंदर बहुत इसको भी बीट कर देगा कोस्तला ऍंड़न टाइफलोन त्रों के अंदर जो स्ट्राइक करेंगी चाहिना के इंदर इस धर्डेनमे का अगा है इस की विजह से अगर इसक की विज़ह से चाहिना के हिदा के उन्धर इंड़ेशन को अडड़ेस्ट करने के लिए टोटल नम चाहिथ विल्व कि ये उिलνत्र। पर लिए अजयों нет HR यि